फ्रेंड्स, आज हम तीखा चटपटा मसालेदार मिर्ची का अचार बनाएँगे, वो भी मिनटों में, बिना धूप लगाए। ये हरी मिर्च का अचार आपके खाने का स्वाद सौ गुना बढ़ा देगा। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इस अचार का स्वाद इतना बढ़िया है कि आप इसे एक बार बनाओगे तो बार बार बनाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने ये एक किलो के करीब मिर्ची ली है। तो फ्रेंड्स, सबसे ज़रूरी बात, मिर्चियाँ हमें पतले छिलके वाली लेनी है। हम इसे मोटे छिलके वाली मिर्चियाँ बिल्कुल भी नहीं लेनी है, क्योंकि उसका स्वाद इतना बढ़िया नहीं रहता जितनी पतले छिलके वाली मिर्चियों का स्वाद रहता है। तो सबसे पहले हम डंठल को हटाएँगे और एक एक मिर्चियों को हम बीच में से कट करेंगे। तो मैंने डंठल को हटा लिया है और एक एक मिर्चियों को मैंने बीच में से कट कर लिया है। अब हम इसे दो घंटे के लिए हमें पंखे के नीचे रखेंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी जो है वो सूख जाए। अब इसके साथ ही मैंने कुछ मसाले लिए हैं। ये मैंने बारीक वाली राई ली है, इसमें हमें मोटी राई नहीं लेनी है, हमें बारीक राई लेनी है। सौंफ ली है और कलौंजी ली है और मेथी दाना लिया है और थोड़ा सा जीरा और हींग। तो सबसे पहले हम एक फ्राई पैन लेंगे और हम इसमें सौंफ डालेंगे, जीरा डालेंगे और मेथी दाना डालेंगे। हमें कलौंजी को हम इसमें नहीं डालना है, हम इसे ऐसे ऐसे ही डालेंगे। तो फ्रेंड्स, तीनों चीज़ों को मैंने डाल लिया है। अब हम इसे लो गैस को मैंने लो ही रखा है और हम इसे भूनेंगे। तो हमें इसे दो मिनट का दो मिनट के लिए भूनना है। अब हम मैंने एक मिक्सर ग्राइंडर लिया है, उसमें हम राई को डालेंगे और राई को डालते हुए हम इसे बारीक ग्राइंड करेंगे। तो मैंने राई को मैंने बारीक ग्राइंड कर लिया है। अब हम उसे एक बाउल में निकालेंगे और बाकी के मसाले को हम मिक्सर में डालते हुए हम इसे दरदरा पीसेंगे। हम इसे मोटा नहीं पीसना है, हमें इसे दरदरा ही पीसना है। तो मसाले को मैंने पीस लिया है और पीस कर मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसमें नमक डालेंगे तो एक चम्मच हम सादा नमक डालेंगे और एक चम्मच ही हम काला नमक डालेंगे। नमक थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे जिससे अचार का स्वाद बढ़िया आएगा और अचार ख़राब भी नहीं होगा। और अब हम ये लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे तो एक चम्मच मैंने ये सादी लाल मिर्ची पाउडर लिया है और एक चम्मच ही मैंने इसमें आधा चम्मच के करीब मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची ली है। अब इन सभी मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। एक चम्मच मैंने इसमें चाट मसाला भी डाला है।
अब हम एक फ्राई पैन लेंगे और उसमें चार चम्मच के करीब सरसों का तेल डालेंगे। अचार का स्वाद सरसों के तेल से बहुत ही बढ़िया आता है। अब एक चम्मच हम चाट मसाला डालेंगे और हम इसे मिक्स करेंगे। अब तेल को मैंने गरम करके अच्छी तरह से ठंडा कर लिया है और इसके बाद में हम इस मसालों में डालेंगे और हम इस मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, यदि मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। अब दो घंटे के लिए मैंने मिर्चियों को पंखे के नीचे रख दिया था, इसका पानी बिल्कुल सूख चुका है। अब हम इसमें से हम एक मिर्ची लेंगे और एक मिर्ची लेंगे और मसालों में मिर्ची को भर लेंगे। सारी मिर्ची को हम इसी प्रकार भर लेंगे। ये भरमा मिर्ची का अचार इतना बढ़िया बनता है, यदि सब्जी में टेस्ट नहीं आ रहा है और तो आप इसे लेकर खाने का पूरा एंजॉय कर सकते हो। इसे लंच बॉक्स में भी रख कर ले जा सकते हैं। तो एक एक करते हुए मैंने सारी मिर्चियों को मसालों से भर लिया है। तो फ्रेंड्स, सारी मिर्चियों को मैंने मसालों से भर लिया है। अब हम इसे ढककर एक रात, एक वन नाइट के लिए हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। अब दूसरे दिन हम मिर्चियों को चेक कर लेते हैं। अब हम एक फ्राई पैन लेंगे।
और उसमें हम दो चम्मच के करीब तेल डालेंगे और तेल को हम गर्म होने देंगे। और गर्म होने के बाद में मैंने तेल को अच्छी तरह से ठंडा कर लिया है। अब उसमें हम एक चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और हम इसमें सारी मिर्चियों को हम इसमें डाल देंगे। गैस को मैंने बंद पहले ही कर दिया था और गैस तेल को मैंने अच्छी तरह से ठंडा होने दिया है। उसके बाद हम इसमें सारी मिर्चियाँ डालेंगे और डालते हुए हम इसे मिक्स करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा अचार बिल्कुल रेडी है। इसमें ऊपर से भी बिल्कुल अच्छी तरह से तेल लग गया है। अब हम इसे एक घंटे के लिए हम इसे ऐसे ही रहने देंगे और उसके बाद हम इसे जार में डालेंगे। तो एक घंटे बाद में मैंने एक जार लिया है, बिल्कुल सूखा जार है उसको, और अब हम उसमें एक एक करते हुए सारी मिर्चियों को इसमें डालेंगे। तो फ्रेंड्स, लाल मिर्ची और हरी मिर्ची का अचार हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे जब भी हमें अचार लेना होगा, इसमें से हम एक दो अचार, एक दो मिर्ची लेंगे और हम इसे बीच बीच में हम इसे हिलाते रहेंगे। तो हिलाने से हमारा अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और हमारा तेल भी नीचे से ऊपर तक आएगा और हमारा अचार हम ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो।